हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Rama ki tasty recipe में। आज हम बनाएँगे बहुत ही tasty और बहुत ही मज़ेदार kadhai paneer. तो आइए शुरुआत करते हैं बनाने की। उसके लिए वीडियो को पूरा देखिए। तो ये देखिए, हमने आठ टमाटर ले लिए हैं छोटे साइज़ के, रेड रेड टमाटर लिए हैं हमने। और ये हमने छः सात ही हमने प्याज ले ली है छोटे साइज़ की, और दस बारह लहसुन की कलियाँ ले ली है हमने, छील ली है, और एक अदरक का टुकड़ा ले लिया है। और प्याज टमाटर को हमने मोटा मोटा कटिंग कर लिया है। अब बढ़ते अपनी कढ़ाई की ओर। तो कढ़ाई हमने गरम कर ली है। कढ़ाई में हमने दो बड़ा चम्मच कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है हमने रिफाइंड। उसके बाद हमने प्याज डाल दी है। उसके बाद ही हम लहसुन भी डाल देंगे, अदरक भी डाल देंगे और इसी में हम टमाटर भी ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। अब टमाटर को गलने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार थोड़ा सा आधी चम्मच नमक। नमक से हमारे टमाटर अच्छे से गल जाएँगे, इसीलिए हम नमक पहले ऐड करेंगे। उसके बाद अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसके बाद हम ढक देंगे चार से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे। चार से पाँच मिनट हमारे हो चुके हैं, एक बार हम चेक कर लेंगे। गैस की फ्लेम हमने लो रख रखी है। और ये देखिए, एक बार चला देने के बाद इसमें हम तीन हरी मिर्च ऐड कर रहे हैं। हरी मिर्च आप पहले भी ऐड कर सकते हैं, हम भूल गए थे तो इसीलिए हम हमने अब ऐड करी है। और अच्छे से मिक्स कर देंगे और टमाटर को जब तक पकाएँगे जब तक अच्छे से गल ना जाए। तो एक से दो मिनट और पकाएँगे हम, मीडियम फ्लेम कर देंगे। और उसके बाद टमाटर हमारे एकदम रेडी हो जाएँगे। हम आपको दिखाते हैं अभी। ये देखिए दो मिनट हमारे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं टमाटर हमारे बहुत ही अच्छे से गल चुके हैं। गैस की फ्लेम हम कर देंगे ऑफ और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। ठंडा होने के लिए ठंडा करेंगे पहले, उसके बाद मिक्सर में हम पीस लेंगे जार में डाल के। जब तक हम आपको अपनी सब्जियाँ दिखा देते हैं तो ये देखिए kadhai paneer में shimla mirch और प्याज इस तरीके से कट के डलती है। और ये देखिए हमने ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है, पनीर को हमने कटिंग कर लिया है और प्याज को भी हमने छोटी छोटी प्याज कटिंग कर ली है। और कढ़ाई में हमने दो बड़ा चम्मच सरसों का तेल ऐड करके गरम कर लिया है और उसके बाद हम प्याज डाल देंगे। उसके बाद हम shimla mirch भी ऐड कर देंगे। इन्हें थोड़ा थोड़ा सा हमें फ्राई करना है प्याज और shimla mirch को, ताकि हल्का हल्का से ब्राउन से हो जाए प्याज। उसके बाद हमें गैस की फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और निकाल लेंगे कढ़ाई में से। कढ़ाई को दोबारा से हम गरम करके एक चम्मच ऑयल डालेंगे रिफाइंड। उसके बाद पनीर को भी थोड़ा सा हम फ्राई करेंगे।
ये देखिए, पनीर को भी हम एक एक पीस करके फ्राई कर लेंगे, हल्का हल्का ब्राउन होने तक। और जब तक पनीर हमारा ब्राउन हो रहा है, हमारे प्याज टमाटर भी ठंडे हो चुके हैं तो हम जार में डाल के ग्राइंडर में ग्राइंड कर लेंगे। ये देखिए, प्याज टमाटर को हमने अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, बिना पानी डाले ग्राइंड हो चुका है ये। और अब बढ़ते अपनी कढ़ाई की ओर। तो ये देखिए, कढ़ाई हमने दोबारा से गर्म कर ली है, सेम कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई में हमने एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल ऐड किया है। तेल को अच्छे से हम गर्म कर देंगे। उसके बाद हमने आधी चम्मच जीरा और आधी चम्मच हमने सौंफ ऐड करी है और तेल में डाल देंगे। तेल गर्म हो जाने के बाद और सौंफ और जीरे को हम अच्छे से ब्राउन करेंगे। और इसमें हमने दो छोटे छोटे तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा ऐड कर दिया है। अच्छे से ब्राउन करेंगे। उसके बाद इसमें हमने एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल देनी है सबसे पहले तेल में। उसके बाद हमें डालना है अपना ग्राइंड करा हुआ मसाला, जो हमने प्याज टमाटर पीस के रखा था। हमने मिर्च इसलिए पहले डाली है, मिर्च पहले डालने से सब्जी में कलर बहुत अच्छा आता है। और अब मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे प्याज टमाटर को मसालों के साथ। और अभी हमने मसाले पूरे ऐड नहीं करे हैं, मसाले भी ऐड करेंगे हम। बस अभी हमने सिर्फ लाल मिर्च पाउडर ऐड करी है। लाल मिर्च पाउडर हमने पहले ही ऐड कर दी थी ताकि कलर अच्छा आ जाए। अब इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, स्वाद अनुसार आधी चम्मच नमक और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। और मसाले को बहुत ही अच्छे से हमें भूनना है। तो मसाले को अच्छे से चला देने के बाद हम कढ़ाई पे प्लेट ढक देंगे और चार से पाँच मिनट के लिए मसाले को हम भुनने देंगे। ये देखिए मसाला हमारा भुन चुका है, आप देख सकते हैं। मसाले को हम दोबारा से चलाएंगे और मसाले में तेल भी आप देख सकते हैं ऊपर ही आ चुका है। मसाले में ग्रेवी बनाने के लिए थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा पानी हमने जार में घुमा के डाल दिया है ताकि जितना भी जो हमारा मसाले लगे हुए थे टमाटर प्याज वो सारी कढ़ाई में हम डाल दें। उसके बाद आधा गिलास पानी हम और ऐड करेंगे ग्रेवी के लिए। ग्रेवी आपको अपने हिसाब से रखनी है, आपको किस चीज़ से खाना है, राइस से खाना है, पूड़ी से खाना है, परांठे से खाना है, उसी हिसाब से आप ग्रेवी रखिए। अब इसको हम ढक देंगे ग्रेवी को।
पाँच से छः मिनट हमारे हो चुके हैं ग्रेवी को पकते हुए। अब इसमें हम ऐड कर रहे हैं किचन किंग मसाला। तो आधा चम्मच हम इसमें किचन किंग मसाला ऐड करेंगे। इससे हमारी सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और किसी भी सब्ज़ी में आप इसे ऐड कर सकते हैं। सादा सिंपल सब्ज़ी को भी ये बहुत ज़्यादा tasty बनाता है। और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। उसके बाद दोबारा से हम ढक के रख देंगे तीन से चार मिनट के लिए पकने के लिए। और गैस की फ्लेम हम मीडियम रखेंगे। अब ग्रेवी को चेक करेंगे हम। तो ग्रेवी हमारी अच्छे से पक चुकी है और ग्रेवी में से बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। तो इसमें अब ऐड कर देंगे हम shimla mirch और प्याज जो हमने फ्राई करके रखी थी और अच्छे से मिक्स कर देंगे और पाँच से छः मिनट के लिए ढक के रख देंगे और ग्रेवी में हम पकने देंगे shimla mirch और प्याज को और अच्छे से पक चुकी है, आप देख सकते हैं। अब इसमें ऐड कर देंगे हम पनीर जो हमने फ्राई करके रखे थे थोड़े थोड़े से। पनीर को ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, थोड़ा ही थोड़ा सा फ्राई करना है और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ग्रेवी में। अब इसमें ऐड करेंगे हम कटा हुआ हरा धनिया, जो कि हर सब्ज़ी की जान होता है। तो हरा धनिया ज़रूर ऐड करें, सब्ज़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आता है हरे धनिए से और सब्ज़ी में से खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। और अच्छे से हम मिक्स कर देंगे और दोबारा से हम तीन से चार मिनट के लिए पकने के लिए लो फ्लेम पे छोड़ देंगे, ताकि सब्ज़ी हमारी बहुत ही अच्छे से पक जाए। और इसमें आपके पास अगर फ्रेश मलाई हो तो उसे भी ऐड कर सकते हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं है मलाई, तो मैं इसलिए ऐड नहीं कर रही हूँ। अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर ऐड करें। और इसमें जब हमने प्याज और टमाटर ग्राइंड किया था ग्राइंडर में, तो इसमें आप चार पांच काजू भी ऐड कर सकते हैं। और ये देखिए सब्ज़ी हमारी बहुत ही अच्छी बन चुकी है, एकदम रेडी हो चुकी है सब्ज़ी हमारी। हम आपको अब सर्व करके दिखाते हैं। और प्लीज़ हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन पर प्रेस ज़रूर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारी वीडियो आपको कैसी लगी। जब तक के लिए बाय बाय।